हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सहब चली आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी आए थोड़ी सी बचिती सिम्ला मिर्च एक्टमाटर और हम चना दाल की सब्जी बनाएंगे पत्ता गोभी के साथ तो यह देखिए अधर हमने दो तीन आलू ले ली है छोटी छोटी तो इसको हमने दो के काट लिया है और यह दो फूल है गोभी के तो इसको भी हमने काट लिया है और यह चना दाल हमने भिगा दिया था तो इसको भी सब अच्छे से धो लेते हैं तो यह देखिए हमने सारे सब्जियों को अब चलते हैं गैस के तरफ। ते देखे हमंने कडाही में तेल ढाल दिया है अब इसमें हम ढाल देंगे लस्टन ते देखे लस्टन गोल्डन हो गया है अब इसमें हम ढाल ungefय देंगे प्याज ते देखिए ये गोल्डन हो गया है अच्छे से अब इसमें हम डाल देंगे दो तीन हरी मुर्ची मैंने मोटी मोटी काट ली थी आए टमाटर अब साथ में इसको हम डाल देंगे ये देखिए अब इसको हम चना दाल को भी इसी में डाल देंगे ये अच्छे से साथ में भुन जाएगा ये चना दाल पत्ता गोभी की बहुत तेश्टी सब्जी बनती है इस तरह से जरूर बनाईएगा आए हम लाल मिर्ची पाउडर धन्या पाउडर हल्दी पाउडर और गरम मसाला पाउडर अब इसको भी साथ में हम भून लेते हैं ते देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है अब इसमें हम सब्जियों को डाल देते हैं अब सब्जियों को अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं यह थोड़ी थोड़ी सारे सब्जियां सारी बच गई थी तो इसलिए मैंने कहा लाओ सारी सब्जियां गठा करके मैं बना लेती हूं तो इस सारी सब्जियां अच्छे से मसालों में भुन गई है अब इसको हम करिब 10 मिनट के लिए ढग देंगे अच्छे से सब्जियां सोब्ट हो जाएंगी तब इसको हम देख लेते हैं तो यह देखिए हमारे सब्जी अच्छे से सोब्ट हो गई है इसमें फ्रेंस पानी नहीं डालना है यह सूखी सब्जी बनती है तो इसमें धीरे-धीरे पानी निकलेगा आईसी पानी से सब्जियां पक जाएंगी अब इसमें हम डाल देंगे नमक ते देखिए सारे सब्जी अच्छे से हमने मिला दिया है अब इसको हम ढख देंगे और इसको अच्छे से हम पकने देंगे अब इसको हम देख लेगते हैं फिर से तो यह देखिए हमारी सब्जी अच्छे से पक गई है तो यह देखिए सारे सब्जी अच्छे से हमने चला दिया है अब इसमें हम डाल देंगे हरी धनिया पत्ति अब इसको हमें प्लेट में सब कर देंगे अगर इसको बंद कर देंगे तो यह देखिए हमने प्लेट में सब कर दिया है तो कैसी लगी हमारी पत्ता गोभी चना दाल की सब्जी अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, सेयर करें, ज्यादा ज्यादा सस्क्राइब करें और इसको जैसे मैंने बनाया है वैसे वैसे फोलो करिएगा तो भूटेश्टी सबजी बनेगी और इसको ट्राय जरूर करिएगा और कमेंट में जरूर बताना कि कैसी लगे मरी रेस्पी और मिलेंगे नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई